हेलो फ्रेंड्स, तो आपका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पे। तो आज हम सीखेंगे एम एस वर्ड का होम का ऑप्शन। चलिए जानते हैं एम एस ऑफिस में क्या होता है। तो यहाँ पे आए M S office, M S Word हमने अपना ओपन किया। इसके अंदर आने के बाद यहाँ से हमने इसकी पेपर का साइज छोटा किया। तो फ्रेंड्स यहाँ पे एक यहाँ पे फॉर्मूला होता है equal R A N D bracket open close. Enter करने के बाद यहाँ पर डाटा लिख के आ जाएगा। तो ये डाटा में हम कुछ भी कर सकते हैं अपना, ठीक है। तो फॉन्ट के ऑप्शन पे सबसे पहले हम करेंगे ये लैंग्वेज चेंज। तो लैंग्वेज चेंज देखिए कैसे करते हैं, तो चलिए जानते हैं लैंग्वेज चेंज कैसे करते हैं। तो सबसे पहले हम डाटा को सिलेक्ट करेंगे। डाटा को सिलेक्ट करने के बाद इस ऑप्शन पे जाने के बाद इसको हम कहते हैं फॉन्ट फैमिली। इसको फॉन्ट फैमिली कहते हैं। तो यहाँ पे हमें सारे फॉन्ट मिलते हैं, तो हम कोई सा भी फॉन्ट का यूज़ कर सकते हैं। इसको फॉन्ट फैमिली क्यों कहते हैं? क्योंकि इसमें हमारे सारे फॉन्ट मिलते हैं। तो इसमें से हम किसी भी फॉन्ट को उठा सकते हैं। जैसे ये फॉन्ट हमने ले लिया, तो यहाँ से हम अपने फॉन्ट को चेंज कर सकते हैं। ये हमारा साइज का ऑप्शन है, यहाँ से हम साइज को बड़ा कर सकते हैं। टेक्स्ट साइज है वहाँ से बड़ा होगा। यहाँ पे कितना भी कर सकते हैं। एक ही ऑप्शन ये रहता है, जब डाटा सिलेक्ट होगा तभी हम उसमें कुछ कर सकते हैं। यहाँ से साइज भी हमारा क्या बड़ा होगा, इससे साइज हमारा छोटा होगा। अगर हमको ये टेक्स्ट का साइज है वो बोल्ड करना है, डार्क रखना है, तो क्या करते हैं, इसमें ऑप्शन होता है बी से बोल्ड। इस पर हमने किया तो ये टेक्स्ट का है ना ये, तो ये बोल्ड हो गया है, ये डार्क दिखने लगा है हमें। अगर यही वर्ड है जो हमें तिरछे करना है तो क्या करते हैं, इसमें ऑप्शन होता है एक इटैलिक का। इटैलिक से हमारे वर्ड तिरछे होते हैं, तो किसका होता है, इटैलिक का। एक इसमें होता है, अब देखते हैं जैसे इसके नीचे में लाइन खींचना है, अंडरलाइन लगाना है, तो अंडरलाइन के लिए क्या करते हैं, इसमें एक ऑप्शन होता है अंडरलाइन का। तो अंडरलाइन पे क्लिक करेंगे तो हमारी अंडरलाइन लग जाएगी। अब जैसे हमें अंडरलाइन भी डैश चाहिए, डॉट चाहिए, तो कैसे लेते हैं, चलिए देखते हैं। ये पॉइंट का ऑप्शन है, तो यहाँ पर आने के बाद तो देखिए हमें यहाँ पे अंडरलाइन भी मिल रही है चेंज में। तो यहाँ पे भी हम कोई सी भी यूज़ कर सकते हैं, ये वाली यूज़ कर ली जैसे हमने।
अब देखते हैं जैसे कि हमको इन डाटा को नॉर्मल ले जाना है तो क्या करेंगे, तो ये क्लियर फॉर्मेट का ऑप्शन होता है यहाँ पे, इस पर क्लिक किया तो यहाँ बिल्कुल नॉर्मल डाटा हमारा पहुँच जाता है। कुछ भी एडिटिंग करो तो नॉर्मल डाटा हमारा बिल्कुल पहुँच जाएगा। किससे? क्लियर एडिटिंग से। अब यहाँ पे हम देखते हैं केस। तो देखो ये होता है हमारा चेंज केसेस। तो चेंज केसेस के अंदर centre case, lower case, upper case, capital each word, toggle case. तो इसमें से किस किस के यूज़ करने हैं तो हम चलिए सारे यूज़ करके देखते हैं। जो अभी हमारा डाटा रखा हुआ है ये हमारा सेंटर केस में रखा हुआ है। तो पता कैसे लगाएंगे सेंटर केस में रखा हुआ है, क्योंकि इसका पहला वर्ड हमारा कैपिटल है और बाकी सारे वर्ड हमारे स्मॉल हैं। तो ऐसे पता हम लगा सकते हैं कि हमारा किस केस में रखा है, सेंटर केस में ये डाटा रखा हुआ है। इसके अंदर लोअर केस, लोअर केस पर हमने क्लिक किया तो लोअर केस में क्या पता पड़ता है, तो लोअर केस में हमें ये देखने को मिलता है कि यहाँ पे डाटा हमारा बिल्कुल स्मॉल है, कोई कैपिटल वर्ड इसमें नहीं है। किसमें? लोअर केस में। अब यहाँ पे देखते हैं अपर केस। अपर केस में क्या होता है, सारे वर्ड हमारे कैपिटल हो जाते हैं। तो यहाँ से हम अपने सारे वर्ड को कैपिटल रख सकते हैं। कैपिटल ईच वर्ड क्या होता है, कैपिटल ईच वर्ड करके देखते हैं। इसमें कैपिटल ईच वर्ड में क्या है, हर वर्ड का पहला वर्ड देखो कैपिटल हो रहा है। तो कैपिटल ईच वर्ड से क्या हम हर वर्ड का पहला वर्ड कैपिटल कर रहे हैं। टोगल केस क्या होता है, टोगल केस से हमारा पहला वर्ड स्मॉल होंगे, देखो हर वर्ड का पहला वर्ड हमारा क्या होगा, स्मॉल होंगे और बाकी सारे देखो कैपिटल चल रहे हैं। तो इसे क्या कहेंगे, टॉगल केस। तो यहाँ पे हम अपना सेंटर केस में रखते हैं इसको नॉर्मल में, ठीक है। तो अब देखते हैं स्ट्राइक थ्रू। जैसे ये डाटा लिखा है इसके डाटा के बीच में कट लगाना है ये, तो क्या करते हैं, इसके ऑप्शन के लिए होता है स्ट्राइक थ्रू। इसको यूज़ करने के बाद तो डाटा हमारा लाइन खींच गई डाटा के बीच में। आप इसका यूज़ कब भी कर सकते हो, जब कोई डाटा हमारा गलत हो गया है तो उसके लिए यूज़ कर सकते हो इसका, ठीक है। अब देखते हैं ये सबस्क्रिप्ट होता है, एक ये सुपरस्क्रिप्ट होता है। तो सबस्क्रिप्ट सुपरस्क्रिप्ट क्या होता है चलिए देखते हैं। यहाँ पर आया तो हमने यहाँ पे टाइप किया एक्स टू, यहाँ पे हमने इसका थोड़ा सिलेक्ट करके साइज इसका बढ़ाया हमने। जैसे आप एक्स को नीचे रखना चाह रहे हो तब मैं ओनली टू को सिलेक्ट किया, टू को ओनली नीचे रखना चाह रहे हैं तो क्या करेंगे, सब स्क्रिप्ट का यूज़ करेंगे। किसका यूज़ किया हमने, सब स्क्रिप्ट का। अगर एक्स स्क्वायर बनाना चाह रहे हो तो क्या करेंगे, सुपर स्क्रिप्ट का यूज़ करेंगे। किसका, सुपर स्क्रिप्ट का यूज़ करेंगे। पहला वाला क्या होता है, सबस्क्रिप्ट होता है, दूसरा वाला हमारा सुपर स्क्रिप्ट होता है, ठीक है। अब देखते हैं हाईलाइटर।
हमको ये डाटा लिखा है जो हमारा, इसके पीछे हमें हाईलाइटर चाहिए। तो हाईलाइटर कैसे करते हैं, पहले हमने डाटा को सिलेक्ट किया जितना हमें हाईलाइट करना है, हमने डॉक्यूमेंट तक डाटा को सिलेक्ट किया। ये हाईलाइट का ऑप्शन होता है, इसके अंदर आने के बाद हम यहाँ से हाईलाइट कर सकते हैं। हमने जैसे ये कलर रखा हुआ है तो ये डाटा हमारा हाईलाइट हो गया है। अब जैसे टेक्स्ट कलर चेंज करना है हमको, टेक्स्ट कलर चेंज करना है तो हमने पूरे डाटा को सिलेक्ट किया। पूरे डाटा को सिलेक्ट करने के बाद ये टेक्स्ट का ऑप्शन दिख रहा है, ये टेक्स्ट फॉन्ट कलर होता है। तो यहाँ पे हमने अंदर आए, यहाँ से फॉन्ट कलर भी हम चेंज कर पा रहे हैं अपने, तो हम कोई सा भी फॉन्ट कलर का यूज़ कर सकते हैं, तो कोई सा भी फॉन्ट कलर का यूज़ कर सकते हैं। अब देखते हैं पैराग्राफ का ऑप्शन। तो पैराग्राफ में क्या क्या होता है चलिए जानते हैं। जैसे आप कोई डाटा टाइप कर रहे हो, डाटा टाइप कर रहे हो, आपको बुलेट चाहिए, पॉइंट होते हैं, ये चाहिए, जैसे आपको मार्क चाहिए, एरो चाहिए, तो आप यहाँ पे ले सकते हो। इस ऑप्शन का नाम होता है बुलेट्स। तो यहाँ पे आप बुलेट्स लाइब्रेरी के अंदर हम आए हुए हैं। तो यहाँ पे हम इस बुलेट्स ऑप्शन को हमने लिया। यहाँ पे हम कुछ टाइप कर रहे हैं, जैसे कंप्यूटर, कंप्यूटर, सॉफ्टवेयर, सॉफ्टवेयर। तो यहाँ पे एंटर करने के बाद नेक्स्ट पॉइंट आ जाता है। तो यहाँ पे कुछ टाइप करने के बाद तो अपने आप नेक्स्ट पॉइंट, तो नेक्स्ट पॉइंट आता है। अगर ये पॉइंट आ रहा है आपका, ये वाला, ये पॉइंट हटाना है आपको, तो क्या करो, बैक स्पेस, बैक स्पेस करेंगे थ्री टाइम, तो ये कर्सर हमारा बिल्कुल शुरू में आ जाएगा। तो यहाँ पे हम कुछ भी लिख सकते हैं, तो यहाँ पे हम कुछ भी लिख सकते हैं, ठीक है। अब देखते हैं आगे वाला ऑप्शन, इसमें होता है नंबरिंग लाइब्रेरी। यहाँ पे हमें नंबरिंग मिलती है, ए बी सी डी मिलती है, तो हम कोई सा भी यूज़ कर सकते हैं जो हमें यूज़ करना होगा। जैसे ये वन टू थ्री हमें यूज़ करना है तो इस पर क्लिक किया, सेम ये वही जैसा सेम काम करेगा, जैसे यहाँ पे भी हमने वही डाल दिया तो यहाँ पे भी क्या सेम यूज़ करेगा, ये रहता है। अब ये देखते हैं करेक्ट लिस्ट। करेक्ट लिस्ट क्या होता है, इसमें देखो अलग तरीके चलेगा, जैसे वन पॉइंट, चलिए देखते हैं। यहाँ पे हमने कुछ टाइप किया तो यहाँ पे टू आ गया ब्रैकेट में, ठीक है। अब टू की जगह हमें जैसे ए चाहिए तो करेक्ट लिस्ट के अंदर जाएंगे, हम इसी ऑप्शन को ले लेंगे। तो अब क्या करेक्ट लिस्ट के अंदर आन, आना है हमें, आने के बाद चेंज लिस्ट लेवल का ऑप्शन होता है यहाँ पे, तो यहाँ पे ए वाला ऑप्शन ले लेना, तो यहाँ पे ए आ जाएगा हमारा, ये रहता है। अब देखते हैं one point one, one point two, हमें ऐसी वाली नंबरिंग चाहिए तो क्या करते हैं, तो हम क्या इसी पे क्लिक करेंगे, तो यहाँ पे देखो वन, तो यहाँ पे क्या हमारा वन आया हुआ है, ठीक है। तो हम यहाँ पे वन पॉइंट वन लाना चाह रहे हैं तो क्या करेंगे, करेक्ट लिस्ट के अंदर आएंगे, चेंज लिस्ट लेवल के अंदर जाके वन पॉइंट वन वाला हमें ले लेना है। कौन सा, वन पॉइंट वन वाला ले लेना है। यहाँ से आप यहाँ पे कुछ भी टाइप करें तो वही हमारा आ जाएगा। आ गया वन पॉइंट थ्री। अब हम जितना कुछ भी टाइप करेंगे तो हमारा वो आता जाएगा। बैक स्पेस करने से हमारा हट रहा है। तो इतना आया आप लोगों को समझ में, ठीक है। ये बुलेट्स में आ रहे हैं हमारे, अगर बुलेट्स में चाहिए हो तो बुलेट्स में भी क्या हम अंदर जाके करेक्ट लिस्ट में जाके चेंज लिस्ट लेवल के अंदर आके चेंज कर सकते हैं अपना। सेम इसका भी यही है। देखो यहाँ पे selection one point zero point change हो गया, यहाँ पे सिलेक्शन आने लगा है, ये रहता है। जैसे हमने यहाँ पे कुछ टाइप किया तो यहाँ पे उसके आगे नहीं आया। क्यों नहीं आया? क्योंकि उसके आगे वो हट गया था, इसलिए इस पर क्लिक कर दिया। अब देखो यहाँ पे आर्टिकल आ गया जो उसमें शो कर रहा है। अगर आपको पूरा देखना है तो आप क्या करो, करेक्ट लिस्ट में जाओ, तो यहाँ पे आपको सब कुछ मिलेगा, क्या क्या आएगा, ठीक है। ये हेडिंग वन, हेडिंग टू, चलिए इनको देखते हैं। जैसे हमने इसको हटा दिया, हमने यहाँ पे हेडिंग वन लगा दी जैसे, तो यहाँ पे हम डाटा टाइप कर रहे हैं जैसे मदरबोर्ड, तो यहाँ पे अब हेडिंग लगाना है, तो अभी तो हेडिंग आई नहीं है, तो क्या करेंगे, दोबारा अंदर जाएंगे, इस पर हम दोबारा क्लिक कर देंगे तो हमारी हेडिंग बन चुकी है। हेडिंग हमको शो नहीं कर रही है तो क्या करेंगे, करेक्ट लिस्ट में जाओ, तो यहाँ से कोई नहीं है, हमारी हेडिंग लग चुकी है, हेडिंग में चल रहा है हमारा, ठीक है। इतना आ गया आप लोगों को समझ में, ठीक है। तो इनको हम हटा देते हैं, ठीक है। अब आगे को चलते हैं। अब देखते हैं indent, decrease indent, increase indent. Indent ये होता है पहला वाला हमारा डिक्रीज इंडेंट, ये वाला होता है इंक्रीज इंडेंट। तो देखो ये वाला कौन सा है हमारा डिक्रीज इंडेंट, ये इंक्रीज इंडेंट। तो देखो अगर आपको ये जो डाटा है, इस डाटा को आपको इस साइड लाना है, इधर पे लाना है, तो कैसे लाएंगे? शुरुआत में आपको कैसे रखना है, इंक्रीज इंडेंट को क्लिक करते आना, तो आपका एक एक वर्ड वो ले जाके कर देगा। तो हमारा लेफ्ट राइट साइड डाटा आ गया। अगर आपको राइट लेफ्ट साइड ले जाना है तो आप क्या करोगे, डिक्रीज इंडेंट का यूज़ करोगे। ये रहता है हमारा डिक्रीज इंडेंट, यही रहता है बस, और उसमें हम कुछ भी नहीं कर सकते।
अब देखते हैं सॉर्ट। सॉर्ट क्या होता है, चलिए देखते हैं। जैसे हम यहाँ पे वन टू थ्री लिखते हैं, one six five three two four, यहाँ पे हमारी ये वन टू थ्री लिखी है जो तो उल्टी सीधी लिखी हुई है। तो हम इसको सिलेक्ट करेंगे, सिलेक्ट करने के बाद सॉर्ट पे जाएंगे, डिसेंडिंग असेंडिंग पे अभी तो हम कुछ चल नहीं रहे हैं, तो ओके करेंगे। ओके किया तो सब एकदम लाइन से लग गए हैं। तो देखो हम उसी के अंदर चलते हैं, तो यहाँ पे नंबरिंग लिखे हैं ये हमारे, तो यहाँ पे नंबरिंग शो कर रहा है। टेक्स्ट लिखा होता तो हमारा टेक्स्ट भी आता। तो चलिए टेक्स्ट लिख के देखते हैं अब क्या होता है टेक्स्ट से। जैसे हमने लिखा है ए बी डी सी, तो यहाँ पे आप सिलेक्ट करके देखें तो क्या आता है, चलिए देखते हैं। सिलेक्ट किया ऐसे हमने, अब देखते हैं उसके अंदर देखो टेक्स्ट लिख के आ गया है। अब ये डिसेंडिंग करेंगे तो देखो ये उल्टा चलने लगेगा, ये रहता है असेंडिंग डिसेंडिंग। आप लोगों ने ये भी पढ़े भी होंगे मैथ में, असेंडिंग डिसेंडिंग। तो इतना आगे समझें। अब देखते हैं अलाइनमेंट। अलाइनमेंट क्या होते हैं, पहला वाला ये लेफ्ट अलाइनमेंट, ये वाला है हमारा। चलिए सब यूज़ कर करके देखते हैं आप। तो जैसे ये पैराग्राफ है जो हम इसको सिलेक्ट करके बैक स्पेस कर रहे हैं, ये पैराग्राफ को हमने हटा दिया है। तो अब देखते हैं, इसको हमने सेलेक्ट किया, अब अलाइनमेंट का यूज़ करने जा रहे हैं। तो अभी जो डाटा हमारा रखा हुआ है वो किस में रखा हुआ है, लेफ्ट अलाइनमेंट पे। कैसे पता लगा रहे हैं, क्योंकि ये डाटा यहाँ पे आ रहा है, देखो बिल्कुल एकदम लाइन से, तो ऐसे पता लगा सकते हैं। अगर हमको डाटा को बीच में रखना हो बिल्कुल, तो कैसे यूज़ करेंगे, सेंटर अलाइनमेंट का। इस पर क्लिक किया तो ये सेंटर अलाइनमेंट में हमारा आ गया। अगर आपको डाटा राइट अलाइनमेंट में रखना है तो इसमें ऑप्शन होता है राइट अलाइनमेंट का, जिससे हम डाटा को राइट अलाइनमेंट पे रख सकते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे हम इसको रखते हैं लेफ्ट अलाइनमेंट में। ठीक है, अब देखते हैं जस्टिफाई अलाइनमेंट। ये ऑप्शन होता है जस्टिफाई। तो जस्टिफाई में देखते होता क्या है, तो देखो ये हमारा डाटा है ना जो अंदर बाहर हो रहा है ये साइड में, तो इनको मैं पूरे डाटा को सिलेक्ट किया, यहाँ पे जस्टिफाई हमने क्लिक कर दिया, तो ये डाटा हमारे अंदर बाहर हो रहा था वो डाटा देखो हमारा बिल्कुल लाइन से लग गया। ठीक है, तो जस्टिफाई का ऐसा ही यूज़ कर सकते हैं। ठीक है, तो अब आगे की ओर बढ़ते हैं। अब देखते हैं लाइन स्पेसिंग। लाइन स्पेसिंग क्या होती है, जैसे ही आपको जगह दिख रही है छोटी हुई, इस जगह को आप कम करना चाह रहे हो तो क्या कहते हैं, लाइन स्पेसिंग। कैसे करते हैं चलिए देखते हैं। हमने इस डाटा को सिलेक्ट किया, लाइन स्पेसिंग के अंदर गए, इसमें हम वन पॉइंट ज़ीरो रखेंगे, ये हमारा कम होता है। और इससे कम करना है तो फिर हम उसी के अंदर जाएंगे, किसके अंदर, लाइन स्पेसिंग के अंदर। इसमें ऑप्शन होता है रिमूव स्पेस आफ्टर पैराग्राफ, इस पर हमने क्लिक किया तो डाटा देखो बिल्कुल हमारा ज्वाइंट हो गया है। इससे ज़्यादा हम अपना डाटा ज्वाइंट नहीं कर सकते हैं। ठीक है, अब नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं। ये हमारी रहती है सेटिंग। अगर नॉर्मली जाना है तो यहाँ पे हम दोबारा आते हैं वन पॉइंट फाइव या फिर इसको हम रख देते हैं। ठीक है, अब देखते हैं सेटिंग। सेटिंग क्या होता है, इसके अंदर आए तो यहाँ पे तो कलर हो रहा है, कलर पूरे पैराग्राफ में हो रहा है। पूरे पैराग्राफ में क्यों हो रहा है, क्योंकि हमारा पैराग्राफ यहीं तक लिखा है और डाटा हमारा सिलेक्ट नहीं है। ठीक है, या फिर आप जितना सेटिंग करना चाह रहे हो उतना सिलेक्ट कर लो, जैसे हमने यहाँ तक कर लिया। अब इसके अंदर जाएंगे तो यहाँ पे हमने डाटा को सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पे हम कुछ भी अब कलर डाल रहे हैं, जैसे ये डाल दिया, शेडिंग यहाँ पे हमने डाल दी। ये रहता है शेडिंग का। ये भी क्या हाइलाइटर जैसा है, पर ये हाइलाइटर से अलग है। तो देखो जैसे हम इसको सिलेक्ट किया हम पूरे को, तो ये कहाँ तक आ रहा है, ये यहाँ तक, जहाँ तक ये हमारी रूलर चल रही है। देखो इधर तक डाटा लिख रहा है तो इधर तक हमारा बिल्कुल एंड तक वो आएगा, ये रहता है। आगे समझे, ठीक है। अब देखते हैं बॉर्डर। बॉर्डर के अंदर आए, जैसे ये पहला पैराग्राफ है, आपको इसको बॉर्डर के अंदर रखना है, तो कैसे रखेंगे, बॉर्डर के अंदर जाएंगे। अगर आपको टॉप बॉटम रखना है, नीचे रखना है तो बॉटम लगा सकते हैं, ऊपर रखना है तो टॉप लगा सकते हैं, लेफ्ट रखना है तो लेफ्ट, राइट रखना है तो राइट। अगर आपको सब रखना है border, left right top bottom, तो आप ऑल बॉर्डर का यूज़ कर सकते हैं। कैसका, ऑल बॉर्डर का यूज़ कर सकते हैं। ठीक है, अगर आपको हटाना है बॉर्डर तो नो बॉर्डर कर सकते हो, तो हमारा ये बॉर्डर हट जाएगा। ठीक है, ठीक है, तो अब देखते हैं नेक्स्ट पॉइंट। तो नेक्स्ट पॉइंट में हमारा आता है हेडिंग स्टाइल। तो देखिए हेडिंग को कैसे चेंज करते हैं। जैसे हमारा यहाँ पे कर्सर रखा हुआ है, तो यहाँ पे जाएंगे तो देखो यहाँ पे हमारी हेडिंग चेंज हो रही है। तो हेडिंग कहेंगे तो इसमें से हम कोई सी भी हेडिंग लगा सकते हैं। तो देखो ये हमारा पहला ही पैराग्राफ चेंज हो रहा है। ऐसा क्यों हो रहा है, क्योंकि हमारा कर्सर है ना जो, वो पहले पैराग्राफ पे रखा हुआ है। ठीक है, जितना सेलेक्ट करेंगे तो उतना ही हमारा हेडिंग चेंज होगा। ये देखिए चेंज हो रहा है ना हमारा हेडिंग। ठीक है, यहाँ से हम कोई सी भी हेडिंग का यूज़ कर सकते हैं। ये देखो जैसे हमने ये वाली हेडिंग का यूज़ किया है तो हमारी हेडिंग चेंज हो गई है। ठीक है, अब देखते हैं नेक्स्ट पॉइंट। तो नेक्स्ट पॉइंट में क्या आता है हमारा फाइंड। फाइंड क्या होता है, किस चीज़ को ढूंढना। तो फाइंड के ऑप्शन पे गए तो फाइंड यहाँ पे कुछ भी ढूंढ सकते हैं। जैसे हम यहाँ पे सर्च कर रहे हैं वीडियो, यहाँ पे मैं वीडियो टाइप किया तो यहाँ पे देखो ये हाईलाइट हो गए हमारे, जितनी जगह वीडियो लिखा है उतने क्या हाईलाइट हो गए हैं वो वर्ड। तो यहाँ पे कुछ भी फाइंड कर सकते हैं, ऐसा फाइंड करना कि इसके अंदर जो हमारा टेक्स्ट हो वो ही फाइंड होगा और अदर इसके अलावा कोई फाइंड नहीं कर सकते। ठीक है, फाइंड का ये रहता है, तो यहाँ पे हम कुछ ही फाइंड कर सकते हैं, ये रहता है। अब नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं, रिप्लेस। रिप्लेस क्या होता है? किसी वर्ड को एक्सचेंज करना उसकी जगह से। ये फाइंड वर्ड का ऑप्शन दिख रहा है जहाँ पे आपको फाइंड वर्ड की जगह हम मूवी को हटाना चाह रहे हैं। मूवी को जैसे वीडियो लिखा है, वीडियो को हटा के मूवी को रखना चाह रहे हैं, तो यहाँ पे फाइंड वर्ड में हम वीडियो को टाइप करेंगे, वीडियो टाइप करते हैं, यहाँ पे हम मूवी टाइप करेंगे। जैसे हमने यहाँ पे मूवी टाइप कर दिया, अब रिप्लेस करेंगे तो वन बाई वन चेंज होगा, ये देखिए। और रिप्लेस ऑल करेंगे तो सारी जगह वो अपने आप चेंज हो जाएगा। अगर आपको वन या टू टाइम रिप्लेस करना है तो रिप्लेस कीजिए, सारी जगह अगर वर्ड चेंज करना है तो रिप्लेस ऑल कीजिए। इतना आगे समझ में, ठीक है। अब देखते हैं सिलेक्ट। सिलेक्ट का ऑप्शन में क्या होता है? सिलेक्ट के अंदर होता है सिलेक्ट ऑल, पूरे डाटा को सिलेक्ट ऑल करना। सिलेक्ट ऑल की शॉर्टकट जो होती है कंट्रोल ए, सिलेक्ट ऑल करना। सिलेक्ट ऑब्जेक्ट क्या होता है? सिलेक्ट ऑब्जेक्ट देखो क्या होता है। सिलेक्ट ऑब्जेक्ट के लिए देखो पहले हम इंसर्ट पे जाएंगे, अपने इंसर्ट के ऑप्शन पे यहाँ से हमने शेप्स लिए, ये शेप्स लिया तो हमें इस शेप्स को कॉपी करना है। कॉपी करने की शॉर्टकट की क्या होती है? कंट्रोल सी, और पेस्ट करने की क्या होती है? कंट्रोल we, you we वाली वी. तो यहाँ पे हमने इन बॉक्स को एक साइज में रखा। अगर इन बॉक्स को एक ही साथ बनाना है इमेज के रूप में तो क्या करेंगे, देखो सिलेक्ट पे जाएंगे, सिलेक्ट ऑब्जेक्ट पे जाएंगे। अब यहाँ से इसको प्रेस करके खींचो, सिलेक्ट करो इन दोनों बॉक्स को। जब ये दोनों बॉक्स सिलेक्ट हो जाएंगे तो किसी एक बॉक्स पर रखकर राइट क्लिक करो, ग्रुप का ऑप्शन दिखता है, ग्रुप कर दो। तो ये हमारे बॉक्स एक हो गए हैं। तो किसी एक बॉक्स के साथ कुछ भी करोगे तो दूसरा भी वही उसके साथ होगा। ऐसे हमने इस वाले बॉक्स के साथ किया, मतलब ये एक पिक्चर के रूप में हमारी हो गया है। अगर नॉर्मल ले जाना है इसको तो क्या करेंगे, फिर राइट क्लिक करो, ग्रुप का ऑप्शन दिख रहा है, अनग्रुप कर दो इसे, तो हमारा बिल्कुल नॉर्मल हो गया। फिर एक एक बॉक्स हमारा ये काम करना स्टार्ट कर देगा। देखो आ गया है, ये रहता है, ठीक है। अब देखते हैं फॉर्मेट पेंटर। फॉर्मेट पेंटर क्या रहता है, चलिए देखते हैं। जैसे ये हमारी हेडिंग पड़ी है, ये सेम हेडिंग हमें इस वाले पैराग्राफ में रखना है, तो क्या करते हैं, फॉर्मेट पेंटर ये होता है हमारा। तो अब मैं यहाँ पर किसी एक बीच में कर्सर रखा, कहीं पर भी रख लो कर्सर, फॉर्मेट पेंटर को चूज़ करो, यहाँ पर आके बस सिलेक्ट कर लो, जितना भी ऊपर जैसा सेम पैराग्राफ देना हो सिलेक्ट कर लो, तो उतना ही हमारा हो जाएगा।
ठीक है गाइस, फॉर्मेट पेंटर आया। अगर हमें नॉर्मल रखना है तो यहाँ पर कहीं पर बीच में कैसे रख लो, फॉर्मेट पेंटर को उठाओ, यहाँ से हम नॉर्मल कर सकते हैं। बस आपको ये ध्यान देना है आपका कर्सर कहीं बीच में होना चाहिए, या फिर जैसा स्टाइल फॉन्ट दे रहे हो उसके बीच में होना चाहिए। जैसे ये हेडिंग बनाई थी हमने, तो हेडिंग के कहीं पे बीच में रख लो और सिंपल में आने के बाद सिलेक्ट कर लो उतना, फॉर्मेट पेंटर को उठाओ, सिलेक्ट कर लो, तभी आपका ये चेंजमेंट होगा, वरना चेंजमेंट नहीं होगा। ठीक है, इतना आया। अब देखते हैं कट कॉपी। कट कॉपी क्या होता है, तो हमने इतना डाटा सेलेक्ट किया, ये डाटा इतना कट होता है, कट होकर हम डाटा को कहीं पे भी यूज़ कर सकते हैं। जैसे हमने वहाँ से कट किया, यहाँ रखना चाह रहे हो, पेस्ट कर दो इस पे आके, तो वहाँ से डाटा उठ के यहाँ पर नीचे हमारा आ गया। ठीक है, कॉपी क्या होता है, कॉपी देखते हैं। अभी हमने कॉपी बॉक्स में किया था, कॉपी देखो जैसे है इसी डाटा का हम सेम रखना चाह रहे हैं, सिलेक्ट किया डाटा को। कॉपी क्या होता है, जैसे कि हम इधर भी रखना डाटा को रखना चाह रहे हैं और अपना डाटा ऊपर भी रखना चाह रहे हैं, तो देखो क्या करते हैं, चलिए देखते हैं। पहले डाटा को हमने सेलेक्ट किया, कॉपी का ऑप्शन होता है, इस पर क्लिक किया और पेस्ट कर्सर यहाँ रखा, आके पेस्ट कर दिया, तो डाटा हमारा ऊपर भी है इधर भी है, तो सेम डाटा हमारा पेस्ट हो गया है। ठीक है, तो अब मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट में। तो जय हिंद, जय भारत।